Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है। ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो, शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है नाइन ऑफ पेंटिकल्स, फिर है two of pentacles, six of cups, nine of cups. So nine nine किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, and then ace of swords. So mainly I feel कि ये इंसान जैसे आपसे कुछ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, आपको कुछ बताना चाहते हैं। I also feel कि ये इंसान इस वक्त आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उन्हें आपकी याद आ रही है, आपकी मेमोरीज़ उनके दिल दिमाग पर हैं, इस वक्त बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आपके बारे में। I also feel जैसा मैंने आपसे कहा कि ये इंसान आपसे कुछ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, कोई बहुत इम्पॉर्टेंट बात है जो आपसे करना चाहते हैं। और I also feel कि ये इंसान बहुत ज़्यादा इस वक्त uh, अपनी वेल बीइंग पर फोकस्ड हैं, फोकस uh, करें कि ज़िंदगी में कुछ अचीव कर लें, you know, अपने आप को बहुत ज़्यादा स्टेबल करना चाहते हैं फाइनेंसेस के हवाले से, उनके कुछ गोल्स हैं उनकी मटेरियल लाइफ के हवाले से, जिसके बारे में ये इंसान में भी they they need some time, और वो आपसे ये बात डिस्कस करना चाहते हैं कि वो अपने आप को ज़िंदगी में किसी मकाम पर लेकर जाना चाहते हैं, ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, उनके गोल्स हैं और उसके लिए उन्हें थोड़ा सा टाइम चाहिए मे बी। सो ये इंसान आपसे मे बी कोई इस तरह की बात शेयर करना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं कि they need some time, but ये इंसान they have feelings for you और ये इंसान अभी भी आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। सो let's see ये एस ऑफ सोर्ड्स क्या है, वो क्या बताना चाहते हैं आपको, क्या कम्युनिकेट करना चाहते हैं आपसे। सो, आप उनके लिए आ, उनकी डिज़ायर हैं, उनकी विश फुलफिलमेंट हैं। You see king of pentacles आ गया, हमने एस ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई किया। सो, वो प्रोवाइड करना चाहते हैं, वो आपको एक अच्छी ज़िंदगी देना चाहते हैं और उसके लिए दे रियली नीड कि वो अपने आप को स्टेबल करें ज़िंदगी में। अगर तो वो मेल हैं और अगर फीमेल हैं तो वो चाहती हैं कि आप मेहनत करें ज़िंदगी में, you know, आप अपनी वेल बीइंग पर काम करें, अपने मटेरियल लाइफ पर काम करें। इस सेंस में नहीं कि वो मटेरियलिस्टिक हैं, इस सेंस में कि जो आपकी ज़िंदगी की ज़रूरियात हैं वो पूरी हो सकें। सो I really feel कि इंसान बहुत प्रैक्टिकल होकर सोच रहे हैं इस कनेक्शन के बारे में, आपके बारे में बड़ा सीरियस होकर सोच रहे हैं। और वही बात जो मैं पहले करी थी, देखें हमारे पास किंग ऑफ पेंटिकल्स आ गया। सो ये इंसान आपको ये बताना चाहते हैं कि वो आपके साथ लॉन्ग टर्म गोल्स रखते हैं, वो सिर्फ शॉर्ट टर्म के बारे में नहीं सोचते, इसलिए उन्हें थोड़ा सा टाइम चाहिए। वो आपके साथ बहुत दूर तक का सोचते हैं कि उन्होंने आपके साथ बहुत दूर तक जाना है, एक लंबी ज़िंदगी आपके साथ बितानी है। सो वो बहुत ज़्यादा सीरियस होकर, प्रैक्टिकल होकर सोचते हैं। तो ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं कि उनके कुछ गोल्स हैं और उनको कंप्लीट करने तक वो चाहते हैं कि आप उनका साथ दें और उन्हें सपोर्ट करें उनके गोल्स में, उनके ड्रीम्स में। और ये गोल्स आप दोनों के लिए इम्पोर्टेंट हैं, ये ड्रीम्स आप दोनों के लिए हैं और उनके हर प्लान में आप भी शामिल हैं। सो ये इंसान आपसे ये कम्युनिकेट करना चाहते हैं। I really feel ये इंसान आपसे बहुत जल्दी कम्युनिकेट करेंगे, बहुत डीप कम्युनिकेशन और बहुत ट्रूथफुल कम्युनिकेशन, बहुत ओपन कम्युनिकेशन आप लोगों के दरमियान होने वाली है बहुत जल्दी। Let's see ये टू ऑफ पेंटिकल्स क्या है। वैसे तो हमें नज़र आ रहा है कि ये इंसान थोड़ा टाइम और चाहते हैं। Oh my God, knight of pentacles again, वही बात जो मैं कर रही थी कि ये इंसान इन्हें टाइम और चाहिए। एंड नाइट ऑफ पेंटिकल्स आपको पता है स्लो एनर्जी है। सो ये इंसान टाइम चाहते हैं, दे वांट टू शेयर, ये आपसे वो शेयर करना चाहते हैं, आपसे कहना चाहते हैं कि उन्हें थोड़ा सा आपका टाइम और चाहिए। ये भी हो सकता है कि आपने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा टाइम दिया हो, क्योंकि जब मैं ऐसे कहती हूँ आप में से बहुत से लोग कहते हैं कि हम और कितना टाइम दें और कितना ज़्यादा you know इंतज़ार करें। सो ये इंसान आपसे फिर से और टाइम मांगना चाहते हैं और ये टोटली आपकी चॉइस है कि आप टाइम और देना चाहें या ना देना चाहें, बट आपके पर्सन इस वक्त यही सोच रहे हैं कि they need some more time और जो भी उनके गोल्स हैं, जो भी उनके ड्रीम्स हैं, उन्हें पूरा होने में वक्त लगेगा, बहुत जल्दी ओवरनाइट ये चीज़ें नहीं होंगी। सो ये इंसान आपसे ये कहना चाहते हैं कि होगा ज़रूर, वो आपको ये श्योरिटी भी देना चाहते हैं कि आप दोनों का फ्यूचर अच्छा होगा, अच्छी ज़िंदगी वो आपको देंगे, पूरी कोशिश करेंगे, बट उन्हें थोड़ा सा टाइम चाहिए। सो जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, with the knight of pentacles slowly but surely. So ये इंसान आपको ये कहना चाहते हैं, आपसे शेयर करना चाहते हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.